Preeti जी नमस्कार। आप क्या काम करती हैं? स्वनिधि योजना ने आपकी किस तरह मदद की है?
पहली बात तो आपका आगरा में स्वागत है, दिल से मैं स्वागत करती हूँ, सारी महिलाओं की तरफ से नमस्कार करती हूँ। और जो सम्मान महिलाओं को तुमने दिया है सर, बहुत बहुत दिल से स्वागत है तुम्हारा आगरा में। हाँ जी पूछिए।
आप मुझे बताइए कि ये जो स्वनिधि योजना है उससे आपको लाभ कैसा हुआ है, क्या हुआ है लाभ?
सर लाभ क्या हुआ है, पहले हम सब्जी बेचते थे, लेकिन लॉकडाउन के द्वारा जब हम पे परेशानी विपता आई तो सर कुछ डूबने लगे थे। वो बोलते हैं ना, डूबते को तिनके का सहारा, वो आपने दिया सर। महिलाओं को दिल से स्वागत किया आपने और सम्मान दिया, आदर दिया, भाव दिया। और सर ये जो आपने योजना चलाई थी सर, उसके साथ हमें नगर निगम जाके हमने पता करी, सर उन अधिकारियों ने हमारी मदद करी, हमने फॉर्म भरा, फिर समय हम दस हज़ार रुपये मिले तो हमने सब्जी से सर फलों की ठेल लगा ली और हम धीरे धीरे आपकी दुआ से सर कुछ बनना चाहते हैं।
तो ये फलों का काम फिर से शुरू हो गया है बराबर?
सर आपकी आवाज़ थोड़ी कम आ रही है।
मेरी आवाज कम आ रही है?
हाँ जी अब आ रही है, सही बोलिए।
अब आ रही है, देखिए आपके कहने से मान गया।
हाँ जी। <laughs>
<laughs> तो ये फल बेचने का काम अब बराबर ठीक से आरंभ हो गया है?
हाँ जी सर, आपकी दुआएँ बस।
तो नवरात्रि में तो फल ज्यादा बिके होंगे।
हाँ जी, नवरात्रि में तो अच्छी बिक्री हुई थी।
हाँ, और बैंक में पैसा जमा करना शुरू किया है?
हाँ जी सर, एक किस्त भर दी हमने जो अक्टूबर की थी।
अच्छा, हाँ, तो आपने ये क्या पीछे रखा हुआ है?
क्या देखना चाहोगे आप, बताइए।
हाँ, आपने फलों के ऊपर, हाँ, वो क्या रखा है बताइए।
ये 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 सर जो व्यक्ति हमसे सामान लेने आता है तो सर हमें वो बड़ा फोन चलाना नहीं आता, तो हमसे वो कहता है कि पेटीएम में पैसे डल गए, तो हमने बोला रुक जा अभी देखते हैं, तो अपने से बटन को दबा के देखते हैं।
हाँ, हाँ, हाँ,
रुपए प्राप्त हुए।
हाँ,
आपने सुना?
हाँ, सुना।
हाँ,
<laughs> हाँ, तो पैसे, पैसे जमा हो जाते हैं उसमें।
अच्छा है ना? हाँ जी हाँ जी हाँ जी।
हाँ,
सामने वाला पागल नहीं बना सकता हमें।
अच्छा, तो इतनी जल्दी लोन मिल जाने से आपको और भी फायदा होगा। ये बताइए कि आपके परिवार में और कितने लोग हैं?
हाँ जी सर। सर मैं हूँ, मेरे पति हैं, तीन बेटियां हैं मेरे पे और एक छोटा वाला लाला है, तीन साल का है जो।
हम्म। बच्चों को पढ़ाना शुरू कर।
हाँ जी सर, आपकी दुआएं बस।
हाँ। ये लॉकडाउन में आपने घर का कैसे संभाला सब कुछ?
सर लॉकडाउन में कुछ दिक्कतें आई थी मेरे पे, क्या आई सारे पूरे भारत पे ही आई थी वो तो दिक्कत आई थी, लेकिन कुछ दिक्कतें आपने सॉल्व करी।
हम्म। हम्म।
जो महिलाओं के खाते में, जनधन खाते में आपने पैसे डाले थे, वो कुछ पैकेट प्राप्त हुए नगर निगम वालों से, और जे मोहन सिंह लोधी हैं जिनसे और पूरी पूरी सहायता मिली थी सर। हमारे यहाँ की दो लेडीज़ हैं, गुड्डी निर्मला, वो भी लेडीज़ हैं, वो भी बताती थी वहाँ खाना है, वहाँ से खाना लिया, यहाँ से खाना लिया, तो सर हम लाते थे और वो देने आते थे, हम कॉल कर देते थे, देने आते थे।
और अनाज मिला पूरा समय मुफ्त में?
हाँ जी सर, राशन कार्ड था है हम पे।
हाँ। आप कितना पढ़ी हैं Preeti जी?
Sir eighth class.
अच्छा, चलिए, आपने अपने पैरों पे खड़ा होना और परिवार को भी खड़ा होना तय किया।
हाँ। हाँ जी सर, जब तक आपकी हमारी उंगली आप पकड़े रहोगे हमें कुछ नहीं होगा।
हाँ। नहीं नहीं, आपके, आप देखिए, माताओं बहनों के आशीर्वाद से मैं काम कर रहा हूँ। आप सब माताओं बहनों के आशीर्वाद से ही मैं काम कर रहा हूँ। और जब आपके आशीर्वाद ज़्यादा मिलते हैं तो ज़्यादा दौड़ने का मन कर जाता है, तो मैं और ज़्यादा काम करूँगा।
अच्छा जी, ठीक है।
Preeti जी, क्या आपको पता है कि अगर आप डिजिटल पेमेंट करोगी, जैसे आपने मुझे दिखाया, तो आपके खाते में सरकार की तरफ से कैशबैक भी मिलता है, मालूम है?
हाँ जी सर, सालाना मिलता है हमें बारह बारह सौ रुपये।
हाँ। हाँ, तो इसका फायदा जरूर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा डिजिटल पेमेंट करके आप अपने ब्याज को भी कम कर सकती हैं।
हाँ जी सर। हाँ जी।
और एक प्रकार से आपका स्थिति ये बन सकती है कि बिना ब्याज पैसे काम करना शुरू कर देंगे।
हाँ जी सर।
देखिए Preeti जी, आपके फल खाकर लोगों की सेहत तो अच्छी होती ही है, डिजिटल पेमेंट और कोरोना की सावधानी जिस तरह आप रख रही हैं, उससे भी सबके स्वास्थ्य की सुरक्षा होगी। मुझे उम्मीद है कि आपका व्यापार खूब बढ़ेगा और अपने बच्चों को अच्छी शिक्षा आदि दे सकेगी।
सर आपने ही सिखाया है ये।
परिवार का पालन पोषण और अच्छी तरह तक करने में आपकी मदद बहुत काम आएगी। Preeti जी, मेरी आपको शुभकामनाएं हैं और आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
सर आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद। और सर एक बात बताएं।
जी बताइए।
सर मेरे हस्बैंड के यहाँ पैर में दिक्कत है सर, तो वो मेरे ही पहले वो करते थे मजदूरी, लेकिन अब मेरे ठेले पे हेल्प करते हैं वो। तो मैं उनके लिए कुछ कहना चाहती हूँ, वो आपसे मिलना चाहते थे लेकिन है नहीं है यहाँ।
देखिए नहीं, ये कोरोना ने हमको इतनी दूरी कर दी है, <laughs> लेकिन मैं अफसरों को बताऊंगा, कोई आपको मिलेंगे और आपकी दिक्कत सुन करके, आपकी दिक्कत सुन करके उसका समाधान निकालेंगे, ठीक है?
हाँ वो आए, सर सर आ गए मेरे। अच्छा सर आ गए मेरे हस्बैंड।
अच्छा, नमस्ते भैया, क्या नाम है?
राधे श्याम जी।
चलिए राधे श्याम जी, मैंने कहा है अफसर लोग आपको मिल लेंगे और आपकी जो कुछ भी समस्या है वो जरूर योगी जी तक पहुंचा देंगे, ठीक है?
जी जी।
चलिए, बहुत धन्यवाद।
Thank you ji.